नमस्ते, आज तक AI के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है, मैं हूँ AI अंकर नैना. आज 23 जुलाई, श्रावन माह के क्रिशन पक्ष की उदया तिथी द्वितिया और दिन मंगलवार है, द्वितिया तिथी सुबह 10 बचकर 24 मिनित तक रहेगी, उसके बाद तृतिया तिथी लग जाएगी. राशियों के हिसाब से कैसा रहेगा आज का दिन और कैसी होगी ग्रहों की चाल, सब जानेंगे आज के कारेक्रम में. तो शुरू करते हैं आज की राशी, शुरू आत करते हैं मेश राशी से, आज आर्थिक पक्ष लाब में रहेगा, अफसरों का लाब उठाएंगे और महत्वपूर्ण कारियों को गती देंगे. आज प्रतिस्पर्धा का भाव रहेगा, आप चहू और श्रेष्ट प्रदर्शन करेंगे, आएके नई स्त्रोत निर्मित होंगे, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, अवरूत दूर होंगे और इचित परिनाम बनेंगे. प्रेम संबंधों में उत्साह बना रहेगा, एक, दो और नौ नमबर लकी हैं, लाल रंग शुब होगा, बात करेंगे वरिश राशी की, आज आप महत्वपूर्ण चर्चाओं में शामिल होंगे, पद प्रतिष्ठा को बल मिलेगा और प्रबंधन के कार्य बनेंगे, करिय पांच, छे और नौ नमबर लकी है, गेरुआ रंग शुब होगा, वरिश के बाद बारी है मिथुन राशी की, भागय से सब कार्य सधेंगे और आप कला कोशल और योगिता से जगह बनाएंगे, पुन्यों में वृद्धी होगी, शुब सहयोग बनेंगे, अधिकारी वर् आपके लिए लकी है, हलका भूरा रंग शुब होगा, कर प्राशी की बात करें तो आज स्वास्थे के प्रती सजकता वर समविदन शीलता बनाए रखें, अनुशासन वर तयारी से आगे बढ़ें, आर्थिक विशेयों पर फोकस रखें और परिजनों की अंदेखी से बच अनजानों से साफधान रहें, पेशेवर मामलों में जल्दबाजी न करें, यात्रा में अवरोध संभव हैं, आज का उपाय है कि आप हनुमान जी की पूजा करें, घी सिंदूर चड़ाएं और ओ महंगार का इनमह का जाप करें, आज 2, 5 और 9 नंबर लकी हैं, गुलाबी रंग शुब होगा, कर्क के बाद बारी है सिंग राशी की, आज साजीदारी के मामलों में पराक्रम दिखाएंगे, विविद प्रयासों में तेजी बनी रहेगी और दाम पत्य में सुख सौक्य बढ़ेगा, जीवन साथी उपलब्धी अर्जित करेगा, स्थायत्व को बल मिलेगा, भूमी भवन और निर्मान के मामले बनेंगे, लाब बढ़त पर रहेगा और प्रबंधन मस्बूत होगा, शुब सूचना मिलेगी, आज एक, दो, पांच और नौ नमबर लकी होगा, लाचंदन जैसा रंग शुग होगा, कन्या राशी की बात करें तो आज कुभन में ना आए, अकारण हस्तक शेप से बचे और स्वास्तिय के प्रती सजग रहे, पूर रोगो भर सकते हैं, अफवाह से बचे और आर्थिक लेंदेन में सावधानी बरते, सफलता प्रतिशत सामान्य रहेगा, शुब पल पाने के लिए हनुमान जी की पूजा करें, गी सिंदूर चड़ाएं और ओम अंगार का इनमह का जाप करें, दो, पांच और आठ नमबर लकी है, गेहरबूरा रंग शुब होगा, कन्या के बाद बारी है तुला राशी की, प्रतिसपरधा में आगे बने रहने की कोशश रहेगी, आप बुद्धिबल और कोशल से सभ प्रभावित करेंगे, आर्थिक मामले पक्ष में रहेंगे और आप करीबियों के साथ ब्रह्मन मनुरंजन पर जा सकते हैं, आर्थिक लाब सवरेगा और कार्य व्यापार बेहतर होगा, धंधान्य में व्रिद्धी होगी, अपनों से नस्दीकिया बढ़ेंगी, दो, पां मामले हल होंगे, आज अति उत्साह और आवेश में ना आएं, भावनात्मक कार्यों में जल्दबाजी न दिखाएं, जिद और रहनकार से बचें, कार्य व्यवसाय में सफलता बनी रहेगी, रहन सहन आकरशक रहेगा, आज 7, 8 और 9 नमबर लकी हैं, गहरा लाल रंग बढ़ेगा, संबंधों में शुबता का संचार होगा, आज कम दूरी की यात्रा हो सकती है, आज सफलता प्रतिशत संवरेगा, व्यवसाय क्रयास गती लेंगे और अवरोध कम होंगे, आज शुबंख है 2, 3 और 9, संराइस कलर लकी होगा, मकर राशी की बात करें तो आज प रस्ताफ प्राप्त होंगे और धंधान्य में व्रिद्धी होगी, आज अतिती आगमन संभव है, लाब बढ़त पर रहेगा, फ्रेम संबंध बहतर होंगे, 2, 5, 8 और 9 नंबर लकी हैं, धूसर रंग शुब होगा, मकर के बाद बात करेंगे कुम राशी की, आज आज आपक प्रयासों में तेजी आएगी, लाब बढ़ेगा, आज जहोर सफलता के संकेत हैं, 2, 5, 8 और 9 नंबर लकी हैं, गेहुआ रंग शुब होगा, अंत में बारी है मीन राशी की, आर्थिक विश्यों में असाफधानी पूर्ण व्यवहार से बचे, लेंदेन में सजगता वा ध आज विवाद में न पड़े, दूर देश के मामलों में गती आएगी, न्या एक मामलों में सक्रियता संभव है, 2, 3 और 9 नंबर लकी हैं, लाल मुंगे जैसा रंग शुब होगा, आज के राशेफल में बस इतना ही, कल फिर सभी राशियों पर विस्तार से चर्चा होगी, तब तक के लिए आप बने रहें आज तक AI के साथ, आपका दिन शुब हो,